आप्रणून स्टुडेंट्स आज आपको ग्रेड इंग्लिश रीडर की बुक का फेज नंबर 18 कंप्लीट करना है सबसे पहले उपर आपडेट मैंशन करेंगे फर्स एकसैज में दिया है color the balloons that have vowels in them आपको उन balloons में color करना है जिन में vowels लिखे हुए है फर्स दिया है फर्स बलून में लिखा है D हमारा वाउल नहीं है तो हम इसमें color नहीं करेंगे सेक je है A हमारा वाउल है तो हम इस बलून में color fill करेंगे आप कोई भी एक color use कर सकते हैं मैंने यहाँ पर orange color लिया है इस तरीके से आप बलून में vowels वाले balloons में color करेंगे first exercise इसी तरीके से complete करेंगे आप second exercise में दिया है circle the vowels in each cloud यहाँ पर आपको clouds दिये गए हैं इनके अंदर letters लिखे हुए हैं इन में से जो भी हमारे vowels हैं उनमें हमें circle करना है first cloud में देखिए दिया है n, a and c इन में से हमारे vowels कौन से हैं a a हमारा vowels है तो हम a पर circle करेंगे second में दिया है o, p and d इन में से हमारा vowels कौन सा है o तो हम ओपर सरकल करेंगे इसी तरीके से आपको ये सेकंड एक्सेसाइज कंप्लीट करनी है